और अब खबरें आपको दिखाते हैं विस्तार से। कोझिकोड विमान हादसे में मरने वालों का आंकड़ा अठारह तक जा पहुंचा है। रनवे पर बारिश, तेज हवा और खाई ने ऐसा कहर ढाया कि विमान कई हिस्सों में टूट गया। तीन हिस्से बताए जा रहे हैं उसके। हालांकि जांच पूरे मामले की जारी है। हादसे की जगह से मलबे को हटाया जा रहा है। नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप पुरी ने कहा है कि अगर आग लग जाती तो यह हादसा बहुत भीषण होता।
ये विमान का आगे का हिस्सा है, ये विमान का पीछे का हिस्सा है। एयर इंडिया का विमान ऐसे ही टुकड़े टुकड़े हो गया। कॉकपिट और आगे की दो सीटें, फिर बीच का हिस्सा, फिर plane का आखिरी हिस्सा। ऐसे ही विमान के परखच्चे उड़ गए। ये विमान हादसे की सुबह की तस्वीरें हैं। इसी खाई से विमान नीचे गिरा और एयरपोर्ट की बाउंड्री को तोड़ते हुए आगे निकल गया। खराब मौसम, तेज बारिश, छोटा रनवे, ये सब कुछ हादसे की शुरुआती वजह बताई जा रही है। इन तस्वीरों को गौर से देखिए। नीले रंग के विमान की इन्हीं सीटों पर बैठकर लोग दुबई से कोझिकोड आ रहे थे। इसी मलबे में विमान के यात्रियों के कपड़ों के टुकड़े दिख रहे हैं। सामान बिखरा नजर आ रहा है। ये तस्वीर बताती है कि हादसा कितना खतरनाक था।
अभी हम ये करिपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के बाहर हूँ। यहाँ पे वो जो एयर crash हुआ है और अभी आपको ये फ्रेम में देख सकता है कि ये जो आ, plane की रकेज ये यहाँ पर ही खड़ी है और आपको यहाँ से देख सकते हैं कि ये जो plane है ये तीन पीसेस में टुकड़े टुकड़ हुए हैं, क्योंकि ये पहले एरिया वो जो कॉकपिट एरिया है वो फ्रंट एरिया है, वो वो ये पहले एरिया वो ये फेंसिंग वॉल के सामने हूँ और उसको भी बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है।
कोझिकोड एयरपोर्ट का रनवे छोटा है। शाम सात बजकर इकतालीस मिनट पर बारिश हो रही थी। दुबई से आ रहे plane को लैंड करना था। एक यात्री ने बताया कि विमान को एक बार लैंड कराने की कोशिश की गई, लेकिन कोशिश सफल नहीं हुई। दूसरी बार में पायलट ने विमान को रनवे पर उतार दिया, लेकिन plane की रफ्तार कम नहीं हुई। plane को रनवे नंबर दस पर उतरना था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका।
चूंकि रनवे छोटा था, एयरपोर्ट के दोनों तरफ खाई थी, मौसम खराब था, इसीलिए लैंडिंग आसान नहीं थी। दुबई से एक सौ चौरासी यात्रियों और दो पायलट समेत क्रू के छह सदस्यों को लेकर plane कोझिकोड एयरपोर्ट पर उतर रहा था। डी जी सी ए के डी जी के मुताबिक कम से कम एक सौ सत्तर लोग सुरक्षित हैं, लेकिन विमान के दोनों पायलटों की इस हादसे में मौत हो गई, जबकि कैबिन क्रू के चार सदस्य सुरक्षित बचा लिए गए हैं। घायलों को कोझिकोड और मलप्पुरम के अलग-अलग अस्पतालों में भेजा गया है। रात ग्यारह बजे तक मलबे में फंसे सभी लोगों को बाहर निकाल लिया गया। शालिनी लोबो के साथ गोपी उन्नीथन, कोझिकोड, aajtak.
और इस वक्त ग्राउंड जीरो से शालिनी हमारी संवाददाता जुड़ चुकी हैं ज्यादा जानकारी के साथ। शालिनी, मलबे को हटाने का काम लगातार जारी था, साथ ही एक सौ सत्तर में से ज्यादातर लोगों को एक सौ अड़सठ के आसपास जिनकी संख्या बताई जा रही है वो सभी अस्पताल में भर्ती हैं। उनकी सेहत को लेकर किस तरह की जानकारी और पीछे की जो तस्वीरें हैं वो दिखाई हमारे दर्शकों को।
बताई जा रही है वो सभी जानकारी और पीछे की जो तस्वीरें हैं वो दिखाई हमारे दर्शकों को।
इंडीड uh, जो अस्पताल में है उनमें से बाईस लोग क्रिटिकल स्टेज में है और बाईस लोग uh, घर भी गए हैं फर्स्ट एड के साथ। दूसरे लोग पांच अस्पताल में एडमिट हुआ है और वो लोग फ्रैक्चर्स है उनमें आ, काफी सारे लोग को। अब मेरे पीछे आप देख सकते हैं वो plane crash साइट अभी भी है और इंस्पेक्शन और इन्वेस्टिगेशन चालू है वहाँ पे। आज सिविल एविएशन मिनिस्टर आ गया था यहाँ पे, चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन आ गया था यहाँ पे और केरला गवर्नर भी। अभी भी ऑफिसर्स ऑफिशियल्स है अंदर जो फोटोज ले रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। ब्लैक बॉक्स भी रिकवर किया हुआ था। अब हम लोकल से बात कर रहे थे और लोकल्स बोल रहे थे कि कल रात को सेवन बज के फोर्टी वन मिनट्स पे आ, यहाँ पे ऐसे ही बारिश हो रहा था और ये plane एक बार लैंड करने की कोशिश की गई थी, तब एक बहुत ह्यूज साउंड हुआ था यहाँ पे।
हम्म
उसके बाद सेकंड टाइम जब लैंड करने की कोशिश की तब आप देख सकते हैं ये गॉज कितना बड़ा है, पैंतीस फीट ये plane ऐसे ही नीचे गिर गया था और दो बिट्स में टूट गया था। और उसमें से सारे लोग को निकालने के बाद लास्ट बिल्कुल लास्ट की में कटर यूज करके पायलट और को पायलट को निकाला गया था। तब उन लोगों को पल्स थे। लोकल्स हमें बता रहे थे कि तब पायलट और को पायलट बात भी किया थोड़ा, लेकिन शायद अस्पताल जाने वक्त या अस्पताल में उनको आ, आ, वो अपने इंजरीज को सकम किया था। बट अभी आप देख सकते हैं अभी भी वहाँ पे पूरा कॉर्डन ऑफ किया हुआ है, अभी वहाँ पे लोग नहीं जा सकते, ऑफिशियल्स है अंदर और इन्वेस्टिगेशन जा रहे हैं। आ, लेकिन जो हमें पता है कि बाईस लोग अभी भी बहुत ही क्रिटिकल स्टेज में हैं।
जो तस्वीरें इस वक्त शालिनी हम देख पा रहे हैं, ये वो हिस्सा है जिसको हम खाई कह सकते हैं, जहां पर इस वक्त मलबे को हटाने का काम जारी है और बहुत सारी गाड़ियां भी वहां पर आसपास, जैसा कि हम देख पा रहे थे जो लाइव तस्वीरें आप दिखा रहे हैं। और ऊपर की तरफ अगर हम थोड़ा जाएं तो ऊपर रनवे था। एक बार एक बार वो तस्वीरें फिर से दिखाएं आप।
एक बार Divyan, if you can please show the visuals. आप देख सकते हैं वो पूरा रनवे जो है ऊपर की बाहर, ऊपर रनवे है और ऊपर से वो नीचे वो plane गिर जाते हैं। वो पैंतीस फीट के है, आ, वो पैंतीस फीट ऊपर रनवे है और वो ये है कोझिकोड एयरपोर्ट का जो रनवे यही। और जो लोकल्स बता रहे थे कि यही इस अगर इस साइड में लैंड किया है तब भी रेस्क्यू आ, कर सकते थे। अगर कोई दूसरे साइड पे लैंड हुआ था ये टेबल टॉप रनवे के, तब बिल्कुल एक नाले में जाते थे और लोकल्स वहां पहुंचने में टाइम लगते थे। यहाँ पे ये गेट है, यहाँ पे रोड है और वो ये ये जो वो लोकल्स कह रहे हैं कि वो पायलट को पता था या, या इसके बारे में, इसीलिए इस साइड को लैंड किया था ताकि लोकल्स जाके मदद कर सकते थे। और जब एक पोर्शन है वॉल का जो टूट गया था कल रात को ही, जब ये plane आके वहां पे आ, गिर गए थे और उसी सिचुएशन से जब लोकल्स अंदर देख रहे थे तब लोग पूछ रहे थे कि आके हमें बचाओ, हमें बचाओ।
हम्म
और तभी सी I S F के परमिशन Uh, मिले। उसी वक्त बहुत सारे लोकल्स अराउंड पंद्रह पीपल अंदर जाके लोगों की मदद करने लगे और फिर पूरे एरिया से दो सौ लोग आके उनको टेम्पोज में लेके गए थे, ऑटोज में लेके गए थे उनके।
जी शुक्रिया शालिनी इस पूरी जानकारी के लिए। आगे भी जानकारी आपसे हम लेते रहेंगे। तो ऊपर टेबल टॉप रनवे की तस्वीरें आपने देखी, वहीं से पैंतीस फीट नीचे गहरी खाई में जा गिरा विमान, जिसके बाद ये इतना बड़ा हादसा हुआ। अठारह लोगों की जान चली गई है, लेकिन राहत की बात यही रही कि एक सौ सत्तर लोगों को बचाया जा सका है। इस खबर पर रहेगी हमारी नजर। एक छोटे से ब्रेक के बाद फौरन लौट रहे हैं, आप देखते रहिए aajtak.
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aajtak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।